हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल SVNEduZone में। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं पाचन तंत्र, पोषण एवं चयापचय से संबंधित Practice Set को, जिसमें 30 प्लस क्वेश्चन हैं और ये सभी क्वेश्चन आपके TGT, PGT, GIC, LT GRADE, UGC NET में पूछे गए प्रश्न हैं और ये सारे के सारे प्रश्न जो हैं आपके इंपॉर्टेंट हैं। तो शुरू करते हैं आज हम अपने आप इस वीडियो का पहला प्रश्न। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को समय समय पर मिलती रहे। हमारा पहला प्रश्न है, एचडीएल द्वारा संश्लेषित एवं स्रावित किया जाता है गुर्दे, यकृत, मांसपेशियां, अग्नाशय। तो एचडीएल जो है आपका वो जो है स्रावित किया जाता है किसके द्वारा? यकृत के द्वारा। यकृत द्वारा स्रावित और संश्लेषित किया जाता है। तो इसका सही आंसर आपका होगा option number B is a correct answer. Next question है, एसिड माध्यम में प्रोटीन के पाचन के लिए कौन सा एंजाइम उत्तरदायी जिम्मेदार है? पेप्सिन, राइबोन्यूक्लियस, टाइलिन, लैक्टेज। तो एसिड माध्यम में प्रोटीन के जो पाचन के लिए एंजाइम्स उत्तरदायी है वो आपका है पेप्सिन। पेप्सिन जो होता है प्रोटीन को पेप्टोन और प्रोटियोजोन में बदल देता है। तो इसका सही आंसर होगा आपका option number A is a correct answer. Next question है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? प्यूट्रिक ग्रंथि, ये लाल नहीं दोस्तों लार है, लार ग्रंथि, यकृत और थायराइड। तो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि जो होती है वो आपकी कौन सी होती है? यकृत होती है। तो इसका सही आंसर होगा आपका option number C is a correct answer. Next question है हमारा, लार में उपस्थित उस एंजाइम का नाम बताइए जो भोजन के पाचन में मदद करता है। Salivary amylase, beta amylase, alpha dextrose, beta dextrose. तो लार में जो उपस्थित एंजाइम्स हैं जो पाचन के लिए मददगार है वो आपका है सलेवरी एमिलेज। तो इसका सही आंसर होगा आपका option number A is a correct answer. Next question है, पाचन तंत्र का निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं है? भोजन का छोटे अणुओं में टूटना, भोजन से पोषक तत्व अणु अवशोषित करना, गैर पचने योग्य अपशिष्ट को हटाना, शरीर की सभी कोशिकाओं तक ऑक्सीजन ले जाना। तो दोस्तों पाचन तंत्र के कार्य में आपका भोजन का छोटे अणुओं में टूटना, भोजन से पोषक तत्व अणु अवशोषित करना, गैर पचने योग्य अपशिष्ट को हटाना, ये तीनों ही कार्य आपके पाचन तंत्र से संबंधित है, जबकि आपका शरीर की सभी कोशिकाओं तक ऑक्सीजन ले जाने का कार्य इससे संबंधित नहीं है। ये किसका कार्य होता है? ये हीमोग्लोबिन का होता है। तो यहाँ पर जो है इसका सही आंसर होगा आपका option number D is a correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नाशय रस की निर्मुक्ति किससे प्रेरित होती है? एंटीकिनेज, कोलेस्ट्रोकिनिन, ट्रिप्सिनोजेंस, हिस्टामिन। तो इसका सही आंसर होगा आपका ट्रिप्सिनोज नोजन। तो ये होगा इसका सही आंसर आपका option number C is a correct answer. Next question है हमारा, कौन सा जीवाणु पेप्टिक अल्सर का कारण है? Staphylococcus aureus, E coli, Helicobacter pylori, mycobacterium. तो इसका सही आंसर आपका होगा Helicobacter pylori. Option number C is a correct answer. Next question है, एक एंजाइम जो मुख के अंदर सलाइवा में पाया जाता है है pepsin, insulin, ptyalin, bile juice. तो सलाइवा में पाया जाना जो एंजाइम्स है दोस्तों उसका क्या नाम है? टाइलिन है। तो इसका सही आंसर होगा आपका option number C is a correct answer. Next question है हमारा, खाने की पाचन क्रिया आरंभ होती है मुख में, अमाशय में, छोटी आंत में, बड़ी आंत में। तो खाने की जो पाचन क्रिया होती है वो आरंभ कहाँ से होती है? मुख से होती है। तो इसका सही आंसर आपका होगा option number A is a correct answer. Next question है, अग्नाशय रस में निम्नलिखित नहीं होता है? पेप्सिन, लाइपेज, एमाइलेज, ट्रिप्सिन। तो दोस्तों अग्नाशय रस जो है आ, उसमें आपका लाइपेज भी होता है, एमिलोज भी होता है, एम, और क्या है, एमाइलेज भी होता है और जो है आपका ट्रिप्सिन भी होता है। ये तीनों ही जो है एंजाइम्स आपके पाचन रस के में जो होते होते हैं, जबकि पेप्सिन जो है आपका नहीं होता। तो इसका सही आंसर आपका होगा option number A is a correct answer. Next question है हमारा, सलाइवा यानी कि लार में पाए जाने वाला एंजाइम्स है माल्टेज, एमाइलेज, सुक्रेज, लैक्टेज। तो दोस्तों माल्टेज, सुक्रेज और लैक्टेज ये सब आपको पता ही है, ये जो है ग्लूकोज के फॉर्म्स होते हैं जो, और जो एमाइलेज है वो आपका एंजाइम्स है और ये जो है आपके लार में पाया जाता है। तो इसका सही आंसर होगा आपका option number B. Next question है हमारा, ऊतक यानी कि तंतु के टूटने की क्रिया कहलाती है अपच, उप, उपच, संश्लेषण, पुनरुत्पादन। तो इसका सही आंसर होगा आपका अपच। Option number A is a correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीआईटी में खाद्य पदार्थ के पाचन के लिए एंजाइम्स की अनुक्रमिक संबद्धता बताइए। एमा आइसोमाल्टेज, पेप्सिन, टाइलिन, एमाइलेज। तो इसका सही जो अनुक्रम होगा वो आपका क्या होगा? टाइलिन, पेप्सिन, एमाइलेज और आइसोमाल्टेज। तो उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन जो हमारा सही आ रहा है वो कौन सा आंसर आ रहा है आपका? टाइलिन पहले है, तो ऑप्शन नंबर जो है आपका बी ये करेक्ट में आ रहा है, टाइलिन, फिर है आपका पेप्सिन, फिर आपका है एमाइलेज, फिर आइसोमाल्टेज। तो इसका सही आंसर आपका होगा option number B is a correct answer. Next question है हमारा, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक कथन अभिकथन ए है और दूसरा तर्क आर है। कथनों को पढ़िए और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। अभिकथन ए, शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली से खाद्य पदार्थ के प्रति उत्पन्न होने वाली प्रतिकूल असामान्य प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया को खाद्य पदार्थ की असहनशीलता कहते हैं। इसका जो आपका तर्क दे रखा है उसको देखिए, उसमें लिखा है आपका खाद्य पदार्थ की असहनशीलता के लक्षण समानता जठर जठरांत यानी कि पाचन क्षेत्र का ही क्षेत्र तक ही सीमित रहते हैं। तो अब इसके अकॉर्डिंग आपको बताना है, ऑप्शन आपका है ए और आर दोनों सही है, ए सही है लेकिन आर गलत है, फिर सी है ए गलत है लेकिन आर सही है, डी आपका ऑप्शन है ए और आर दोनों गलत हैं। तो इसका सही आंसर जो आपका होगा वो होगा ए सही है लेकिन आर गलत है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डिग्लूटेशंस डैश की क्रिया है, निगलना, उत्सर्जन, चबाना, इनमें से कोई नहीं। तो डिग्लूट्यूशन की जो क्रिया है वो आपकी निगलने की क्रिया है। तो इसका सही आंसर आपका होगा option number A is a correct answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन उदर आंत नलिका का भाग नहीं बनाता? यकृत, पित्ताशय, अग्नाशय, ये सभी। तो यकृत, पित्ताशय, अग्नाशय ये तीनों ही ऑप्शन जो है आपके उधर आंत के नलिका का भाग नहीं बनाता। तो इसका जो सही आंसर होगा वो आपका क्या होगा? Option number D.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार में पानी की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? 96.9%, 43.7%, 99.27%, 45%। तो इसका सही आंसर होगा 99.27%। Option number C is a correct answer. Next question है, उदर अंत नलिका की आधारभूत प्रेरक गति डैश कहलाती है। संकुचन, मैस्टिकेशन, निष्कासन, पेरिस्टेलिसिस। तो इसका सही आंसर आपका जो होगा वो होगा peristalsis. Option number D is a correct answer. Next question है, भोजन को चबाया जाना डैश कहलाता है। पाचन, पीसना, मैस्टिकेशंस, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आपका जो होगा वो होगा पीसना। Option number B is a correct answer. Next question है, डैश कोशिकाएं आमाशय में अम्ल विलयन स्रावित करती हैं। मुख, पार्श्विक, ऑक्सीटिक, पेप्टाइड। तो इसका सही आंसर होगा आपका पार्श्विक। पार्श्विक यानी कि आपकी पेरिटी पेरिटल जो आपकी कोशिकाएं होती हैं वो क्या करती हैं, आमाशय में अम्ल का विलयन स्रावित करती हैं। तो इसका सही आंसर जो है आपका कौन सा है, option number B. Next question है, डैश आमाशय के कोटर यानी कि अंथरम की जी कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है। पेप्सिन, एमाइलेज, रेनिन, गैस्ट्रिन। तो इसके थ्रू जो आपका स्रावित होने वाला है वो क्या होता है, गैस्ट्रिन होता है। एंथ्रिम जो होता है वो आपकी गैस्ट्रिन को स्रावित करता है। तो इसका सही आंसर होगा आपका गैस्ट्रिन आमाशय के एंथ्रम्स की जी कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है। तो option number D is a correct answer. Next है, उदर श्रवण डैश अम्ल का पाचन होता है। नाइट्रिक, एसिटिक, सल्फ्यूरिक, हाइड्रोक्लोरिक। तो इसका सही आंसर आपका होगा hydrochloric. Option number D is a correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट के पाचन के लिए एमाइलेज एंजाइम्स डैश द्वारा स्रावित किया जाता है, मुख, अग्नाशय, आमाशय, ए और बी दोनों। तो कार्बोहाइड्रेट के पाचन के लिए जो एमाइलेज एंजाइम्स है वो आपका मुख और अग्नाशय दोनों ही द्वारा स्रावित होता है। तो इसका सही आंसर होगा आपका option number D is a correct answer. Next question है हमारा, डैश कोशिकाओं में लिपिड का संश्लेषण करता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, मृदु endoplasmic reticulums, F endoplasmic reticulums, Golgi उपकरण। तो दोस्तों इसका सही आंसर जो है आपका क्या है, गोल्जी उपकरण कोशिकाओं में लिपिड का संश्लेषण करता है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है आपका, option number D. Next question है, ऑक्सीटिक ऑक्सीटिक ग्रंथियों का डैश भी कहते हैं। तो ऑक्सीटिक ग्रंथियों को क्या कहते हैं, पहले ऑप्शन देख लेते हैं, उदर ग्रंथियाँ, आंत ग्रंथियाँ, कार्डियक ग्रंथि, वायुकोशीय ग्रंथि। तो इसका सही आंसर जो होगा वो आपका क्या होगा, उदर ग्रंथियाँ। Option number A is the correct answer. Next question है, लार में पाचन एंजाइम्स डैश होता है, माल्टेज, काइनेज, सुक्रोज, पेप्टा पेप्टाइलिन यानी कि टाइलिन। तो इसका सही आंसर जो आपका होगा क्या होगा, लार में पाए जाना जो एंजाइम्स है वो क्या है आपका, टाइलिन है। तो इसका सही आंसर आपका है यानी कि पेप्टाइ पेप्टाइलिन या फिर टाइलिन। तो ऑप्शन नंबर डी इसका जो है आपका क्या होगा, सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थूल खाद्य बड़ी आंत की गति को उद्दीपित करने में एक उपयोगी भूमिका निभाते हैं, यानी कि स्टिमुलाइज करने के लिए, स्टिमुलाइज करने की एक उपयोगी भूमिका निभाते हैं। कौन निभाता है ये सत स्थूल खाद्य बड़ी आंत। तो ये सही है या ऑप्शन देखते हैं, सत्य है, असत्य है, विवादित है, संबंधित नहीं है। तो इसका सही आंसर होगा होगा आपका सत्य है। स्थूल खाद्य बड़ी आंत की गति को स्टिमुलाइज यानी कि उद्दीपित करने में एक उपयोगी भूमिका निभाती है। तो इसका सही आंसर होगा आपका option number A is a correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्तरस का निर्माण होता है यकृत में, पित्ताशय में, मूत्रपिंड में, जठर में। तो पित्तरस का जो आपका निर्माण होता है वो कहाँ पर होता है? यकृत में होता है। लेकिन ये एकत्रित कहाँ होता है? पित्ताशय में। तो इसका लेकिन यहाँ पूछा गया निर्माण, तो आपका सही आंसर होगा पित्तरस का निर्माण कहाँ होता है? यकृत में होता है। तो इसका सही आंसर आपका क्या है? यकृत। Option number A is the correct answer. Next question है, पोषक तत्वों का अधिकांश अवशोषण होता है मुंह में, आमाशय में, छोटी आंत में, बड़ी आंत में। तो इसका सही आंसर आपका जो होगा छोटी आंत में। पोषक तत्व का अधिकांश जो अवशोषण कहाँ होता है वो छोटी आंत में होता है। तो option number C is the correct answer. Next question है, कैरोटीन शरीर में कहाँ पर विटामिन ए में परिवर्तित होता है? यकृत में, स्वाद स्वादुपिंड में, आंतों में, गॉल ब्लैडर में। तो इसका सही आंसर होगा आपका यकृत में। Option number A is the correct answer. Next question है हमारा, मुंह में पाए जाने वाला एंजाइम है पेप्सिन, रेनिन, ट्रिप्सिन, टाइलिन। तो इसका सही आंसर आपका क्या है? टाइलिन। क्वेश्चंस देखिए, ये क्वेश्चंस जहाँ आपका लार में पाए जाने वाले एंजाइम्स, मुंह में पाए जाने वाले एंजाइम्स, ये क्वेश्चंस को सिर्फ घुमा, भोजन को पचाने वाला, मुंह में पाए जाने वाला एंजाइम्स, तो ये सारे क्वेश्चंस सिर्फ घुमाए जा रहे हैं। ऑप्शंस जो हैं आपको ऑप्शन पे ध्यान देना है, क्वेश्चन पे ध्यान देना है, क्वेश्चन को घुमा के पूछेगा और ऑप्शन जो रहेंगे वो भी थोड़ा बहुत आपको घुमा के रहेंगे, लेकिन सही आंसर जो है उस पर आपको ध्यान देना है। जैसे कि अभी हमने उससे भी पढ़ा लार में पाए जाने वाला एंजाइम्स, फिर यहाँ मुंह में पाए जाने वाला एंजाइम्स, तो इन सबका आंसर जो है आपका देख रहे हो क्या है? टाइलिन है, क्योंकि ये एंजाइम्स जो आपके लार से स्रावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पुरकिंजे तंतु होते हैं हृदय में, यकृत के नेफ्रॉन में, मस्तिष्क में, त्वचा में। तो इसका सही आंसर आपका है हृदय में। जो पुरकिंजे तंतु होते हैं ये आपके हृदय में पाए पाए जाने वाले तंतु होते हैं और ये क्या होते हैं? एक नेटवर्किंग नेटवर्क की भांति कार्य करने वाले तंतु होते हैं। तो इसका जो सही आंसर वो क्या है आपका? Option number A is the correct answer. भोजन में उपस्थित रफेज रेशेदार पदार्थ डैश करने में सहायता करते हैं। ऊर्जा प्रदान, ऊतकों का निर्माण, क्रमाकुंचन गति, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो भोजन में उपस्थित जो रफेज होते हैं यानी रेशेदार पदार्थ होते हैं वो आपका क्रमानुकुंचन गति करने में सहायता करते हैं। तो इसका सही आंसर होगा आपका option number C is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस्ट्रिक एवं ड्यूओडिनम अल्सर के इलाज में मुख्यतः दिया जाता है कम रेशे एवं ब्लड ब्लैंड आहार में, उच्च रेशे एवं कम वसा युक्त आहार, प्रतिरोधी दवाइयाँ, उच्च रेशे युक्त आहार एवं प्रतिरोधी दवाइयाँ। तो इसका जो सही आंसर होगा वो आपका क्या होगा? उच्च रेशे युक्त आहार एवं प्रतिरोधी दवाइयाँ। Option number D is the correct answer. Next question है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? रेशे कब्ज दूर करने में सहायक होते हैं, रेशे पाचन में सहायक होते हैं, रेशे पोषण में सहायक होते हैं। ऑप्शन नंबर डी है आपका बी तथा सी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा आपका रेशे पाचन में सहायक होते हैं। Option number B is a correct answer. ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पेप्सिन एंजाइम्स परिवर्तित होते हैं कार्बोज को शुगर में, प्रोटीन को एमिनो एसिड में, प्रोटीन को पेप्टोन में, वसा को वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल में। तो अभी हमने जो है स्टार्टिंग में क्वेश्चन इस तरह का एक क्वेश्चन किया था जहां मैंने बताया था कि आपका प्रोटीन जो होता है कौन से एंजाइम से परिवर्तित किया जाता है और किस में किस में टूटता है। तो यहाँ पर वही क्वेश्चन आपसे पूछा गया, पेप्सिन एंजाइम जो परिवर्तित होता है वो किस में होता है आपका? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका क्या है, प्रोटीन जो है प्रोटीन को पेप्टोन में परिवर्तित करता है। तो इसका सही आंसर होगा आपका option number C is a correct answer. Thank you.